हलो दोस्तों नमस्कार आपको पता दे फिरी सिलाई मसीन योजना 2013 इन नव राचिव में अब महिलाओं को मिलेगी फिरी सिलाई मसीन यहां से तुरंट अनलाइन आवेदन करें दोस्तों पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास तक पूरा देखो और आप माने चैनल पर नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिए दोस्तों आपको बता दे फिरी सिलाई मसीन सेच्मी 2013 परधान मंत्री द्वारा फिरी सिलाई मसीन योजना की खोंस्टा कर द आने वाले हैं सिरी सिलाई मसीन योजना 2000 तेख किया है और सब्सक्राइब काम करने के लिए प्रत्षाहित करने के लिए मुफ्च सिलाई मसीन योजना शुरू की है जो महिलाओं को सस्तक बनाने में काफी मदद करेगी परत्य एक राज्ज में 50,000 से अधिक महिलाओं को मुफ्च सिलाई मसीने मिलेंगी यहां सहरी और ग्रामीर दोनों छेत्रों में आर्थिक रूप से वंचित महिलाओं की मदद करेगा देश में इस्चुप महिलाओं जो मुफ्च सिलाई मसीन फिरी सिलाई मसीन प्राप्त करना चाहती है उन्हें इसके लिए आवेधन करना होगा इस योजना की तहट केवल 20-40 स्वर्ट की आईवकी महिलाओं ही आवेधन कर सकते हैं। मिनिश्यूल्ग सिलाई मसीन योजना 2023 सिरी सिलाई मसीन योजना 2023 से संबंदित विस्त्रीत जानकारी के लिए वीडियो लास्त कूरा देखें। पी एम ने कहा है कि इस योजना से देश्च की सभी महिलाओं को बाहर निकलने बिना आराम से घर बैठे पैसे कमाने की सिब्दा परदान करती हैं इससे देश के ग्रामीन और सहरी दोनों शेत्रों में आर्थिक रूप से बंचित महिलाओं और मजबूरों को मदद मिलेगी जिससे उनका आर्थिक इस्तिती में काफी वदलाव आएगी और अपना जीवन काफी खुशी से जी सकेंगे पीम मुफ्ष चिलाई मसीन दोजार तेज कारी करम के तहत हर राज में 50,000 से अधिक महिलाओं को मुफ्ष चिलाई मसीन विप्रीद करेगी सर्मिक महिलाएं इस युजना की माध्यम से मुफ्ष चिलाई मसीन प्राप्त करके इस युजना को लागू सबसे पहले इनहीं सब राज्यों में लागू किया गया है फिरी शिलाई मसीन युजना दोजार तेज के उद्देश करोना के महामारी के कारण हमारे देश में बेरोजगारी पहले सी और भी ज्यादा बढ़ गई है जीवन किसी के लिए बेहत चु कई बेरोजगार महिलाएं अपने जीवन में कठन दौइं बढ़ गुजर रही है जाःती युजना महिलाओं को आत्ला और निर्भर और स्वितन तर बनाने के लिए बनाया गया है मुझत चिलाई मसीन युझन compilation 2013 फिरी शिलाई मसीन युझन 2013 का लाच्छे लोगों को मुफ्त शिलाई मसीन पर दान करना है। इसी मुफ्त सिलाई मसीन कारिकरम फिरी सिलाई मसीन Shhane 2013 के माध्य gözकिंगे मह करने सर्मिक आद निर्भड और शर्ष्तिक हो और ग्रामिल महिला की तित्ति में तुधार होगा और वे अपना जीवन यापन कर्ष धंग से कर सकेंगी फिरी सिलाई मसीन योजना 2030 के लिए पातता जो महिलाएं फिरी सिलाई मसीन योजना 2030 के लिए अवैजन करना चाहते हैं उन्हें भारत की केंद सरकार द्वारा निर्धायत पातता मान दंडो को पूरा कर करना होगा जो इस परकार हैं जैसे कि केवल देश के गरीम महिलाएं ही फिरी सिलाई मसीन योजना 2030 के लिए वैजन कर सकती हैं आवेदक भारती नागरित होनी चाहिए इस योजना के लिए आवेदन करने वाली महिलाओं की उम्र 20-40 वर्ष की बीच होनी चाहिए इस मुष् भाग में लेने के लिए पात रहांगी फिरी सिलाई मसीन योजना 2030 के लिए आवजएक दास्त वेज योजना के लिए आवेदन करने समय हाँ व HOLGR को कुछ महात्पोन दस्तवेज की आवसेकता पड़ेगी आवेजन के लिए आवसेक दस्तवेज जैसे की आधार कार्ड, पास्वोट, साइज फोटो, मोबाइल नमबर, आई परमाण पत्र, पहचान पत्र, समुदा आई परमाण पत्र, विकलांग होने पर विकलांग ता चिकि परमाण पत्र, यह कोई महीला बिध़वा है तो उतका नरिश्चक, बिध़वा परमाण पत्र, फिरी 6 योजनения 23 2 सरकारेम की तatiर राज में 50अजार से अधिक महिलाओं को Ёजन की कारण, महीलाओं, परिवारों की आर्ठिक इस्ति में सुधर होगा, जिस्ते वे स्वतंत रूर्प से अपना जीवन व्यापन कर सकती है सरकार देष में सभी सरमिक महिलाओं को मुख्त तिलाई मसीन योजिना दोजार तेष्ट के ताहत मुख्त में तिलाई मसीन परदान करेगी देश में महिलाएं घर बैठे लोगों को कपले सिलकर अच्छा पैसा कमा सकती हैं इस योजना में देश की सारी और ग्रामीट दोनों छेत्रे में आर्थिक रूप से वांचित प्रिस्ट भूम की महिलाओं को लाभ होगा इस योजना के माध्यां से देश की वंचित महिलाओं को नौफरी बादान की जाएगी सिलाई मसीन योजना दोहजार देश के लिए आवज़दन कैसे करें इस योजना का लाभ सिर्फ 24-46 साल की अमर की महिलाओं भी इस योजना आवज़दन कर सकती हैं और वह का रोजगार भी शुरू कर सकती हैं इस योजना के तहट हमारा सरकार ने मुफ्त शिलाई मसीन योजना गुजरात, हधियाना, बिहार, उस्तर परदेश, राजस्थान, करनाटक, महाराट, मध्य परदेश, शेतिरगर, कई राज्यों में चला रही हैं इन सभी राज् करने के लिए स्वर्व पर्थम आपको इसकी अधिकारिक वेबसाइड पर जाना होगा अधिकारिक वेबसाइड में परवेश करने के पश्चात आपको काउन वन साइडे फ्री शिलाई मसीन योजना के लिंक दिखाई देगी इस लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने एक न सब्सक्राइब करना होगा दोस्तों इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल के नहीं होते हैं